वायुसेना प्रमुख ने कहा कि हम अपने शहीदों का बलिदान व्यर्थ नहीं जाने देंगे। वायुसेना प्रमुख air chief marshal R K S Bhadauria ने कहा कि सेना किसी भी तरह की स्थिति से निपटने को तैयार है। शनिवार को हैदराबाद में वायुसेना अकादमी में कंबाइंड ग्रेजुएशन परेड को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि यह स्पष्ट होना चाहिए कि हम पूरी तरह से तैयार हैं और किसी भी आकस्मिक स्थिति से निपटने के लिए तैनात हैं। मैं देश को आश्वस्त करना चाहता हूं कि हम लक्ष्य को पूरा करने के लिए दृढ़ संकल्पित हैं और गलवां के अपने शूरवीरों का बलिदान कभी व्यर्थ नहीं जाने देंगे। उन्होंने कहा, लद्दाख में एलएसी पर हमने कम समय में जिस तरह की कार्रवाई की वह एक छोटा सा उदाहरण है। वायुसेना प्रमुख ने कहा कि हमारे सैनिकों की वीरता ने किसी भी कीमत पर अपने देश की संप्रभुता की रक्षा करने के संकल्प को दर्शाया है। बीजेपी अध्यक्ष नड्डा बोले, सीमा पर डटे फौजियों का मनोबल गिरा रही है कांग्रेस। भारत चीन के बीच लद्दाख में बढ़ते सीमा विवाद को देखते हुए भारत सरकार ने शुक्रवार को सभी दलों की बैठक बुलाई थी, जिसमें सभी ने इस संकट की घड़ी में सरकार के साथ खड़े रहने का भरोसा दिया, लेकिन कांग्रेस ने तमाम तरह के सवाल उठा दिए। अब बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा ने कांग्रेस की तुच्छ राजनीति पर प्रहार करते हुए कहा कि प्रधानमंत्री मोदी ने जब साफ कर दिया है कि न कोई घुसा है न कोई घुसा हुआ है, भारत की सेना जल, थल और आकाश में हर जगह अपनी सीमाओं की रक्षा करने में सक्षम है और उसको पूरी छूट दी गई है। ऐसे में कांग्रेस के नेता ट्वीट करके फौज का मनोबल गिरा रहे हैं। राजस्थान जनसंवाद कार्यक्रम को संबोधित करने के दौरान नड्डा ने कहा कि सर्वदलीय बैठक में एक स्वर से सभी लोगों ने कहा कि सारा देश प्रधानमंत्री जी के साथ खड़ा है, लेकिन कांग्रेस पूछ रही थी कि क्या हुआ, कैसे हुआ, कहाँ हुआ। गोरक्षपीठ ने चाइनीज ऐप जूम का किया बहिष्कार। भारतीय सीमा पर चीन की बढ़ रही घुसपैठ को देखते हुए पूरे देश में मेड इन चाइना का जम के बहिष्कार किया जा रहा है। इसी क्रम में गोरक्षपीठ ने भी अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के कार्यक्रमों में जूम ऐप का प्रयोग नहीं करने का ऐलान किया है। 15 जून से 21 जून तक चल रहे इन कार्यक्रमों के तहत शैक्षिक कार्यशाला में लोग जूम ऐप के जरिए एक दूसरे से जुड़ रहे थे, लेकिन लद्दाख की सीमा पर भारतीय सैनिकों के बलिदान होने की खबर से आहत होकर इस ऐप का प्रयोग रोक दिया गया।
आज के बुलेटिन में इतना ही, फिर लेकर आएंगे कुछ नए समाचार। तब तक के लिए नमस्कार।